हाँ दोस्तों, नमस्कार। मैं डॉक्टर SUNIL BIJHLA आप सबको अपने यूट्यूब चैनल ATULYA ACADEMY और mobile app ATULYA ACADEMY BY DR. SUNIL BIJHLA पर स्वागत करता हूँ। मित्रों, आपके इस Mobile App पर न केवल टीजीटी पीजीटी या व्याकरण की क्लासें आ चुकी हैं पेड, पेड में, वकी बल्कि नेट के लिए प्रैक्टिस सेट को लेकर लेने के साथ साथ कंप्लीट बैच भी लेकर के आ रहा हूँ। तो mobile app ATULYA ACADEMY BY DR. SUNIL BIJHLA को आप लोड करें। हर रविवार को एक निश्चित समय रखूँगा जब टेस्ट होगा। कोई भी स्टूडेंट पांच रुपए दो, दो जो भी उसका शुल्क होगा वो देकर उस टेस्ट में शामिल हो सकता है और उसकी ओवरऑल, ओवरऑल एक रैंकिंग बनेगी। रैंकिंग के साथ लगातार 10 टेस्ट या 15 टेस्ट में पास करने वाले स्टूडेंट को, अ, हिंदुस्तान पेपर में फोटो के साथ 15 टेस्ट या 10 टेस्ट टॉप करने वाले स्टूडेंट को फिर हिंदुस्तान पत्रिका पेपर में प्रकाशित भी कराया जाएगा। मित्रों, इतना ही नहीं, सारी क्लासें जो कंटिन्यू चलेंगी सो चलेंगी ही। और आप सबको, अ, सबसे बड़ी बात यह है कि अब नेट के पेपर के सामने, अ, को देखते हुए, ध्यान में रखते हुए आपको मैं 30 प्रश्नों का, की श्रृंखला लेकर के सामने आया हूँ। चलिएगा, कलम और कॉपी निकाल लीजिए और अब शुरुआत करते हैं प्रश्न पत्र आज दूसरा। तो दूसरे प्रश्न पत्र को शुरुआत करूँ इससे पहले आप कॉपी कलम निकाल लें और लिखना शुरू करें, क्योंकि प्रश्न केवल लिखना ही नहीं होगा बल्कि जो मैं लेक्चराइज कर रहा हूँ, जो मैं बोलूँगा उसको भी आप धीरे धीरे लिखेंगे। चलिए, प्रश्न नंबर 1, एशिया के भिन्न भिन्न भागों में भारतीय संस्कृति और प्रभाव की झलक किस कहानी में मिलती है? ऑप्शन ए, मा, इंस्पेक्टर मातादीन चाँद पर। ऑप्शन बी, सिक्का बदल गया। ऑप्शन सी, आकाशदीप। और ऑप्शन डी, अमृतसर आ गया। तो जाहिर सी बात है आप सबका उत्तर बिल्कुल सही आ रहा होगा और नहीं भी तो जल्दी जल्दी आप कमेंट करें, तुरंत लिखें जी हाँ बिल्कुल उत्तर सही है, आकाशदीप। आकाशदीप नामक कहानी को जयशंकर प्रसाद महोदय ने लिखा था और अगर इसके पात्रों की बात करें तो आकाशदीप में चार प्रमुख पात्र नजर आते हैं, जिसमें नायक बुद्धगुप्त और चंपा की कहानी को, प्रेम कहानी को आगे बढ़ाया गया है, जिसमें बुद्धगुप्त एक अगर देखा जाए तो हत्यारा है चंपा के पिता का, लेकिन चंपा चूँकि बुद्धगुप्त से प्रेम करती है इसलिए कभी भी बुद्धगुप्त को मारने की बात नहीं करती। जब चंद्रगुप्त प्रस्ताव, बुद्धगुप्त प्रस्ताव रखता है कि तुम मुझसे शादी कर लो तो उसको ठकरा ठुकरा देती है, कारण उसको पता है कि यही मेरे पिता का हत्यारा है। जबकि इंस्पेक्टर मातादीन चाँद पर नामक जो कहानी है, इसमें इस कहानी के ज़रिए प्रशासनिक गड़बड़ी और प्रशासन के लचर प्रदर्शन को यहाँ पर दर्शाया गया है। सिक्का बदल गया है नामक कहानी का जो पात्र है साहनी, बहुत महत्वपूर्ण पात्र है। इसी के इर्द गिर्द संपूर्ण कहानी चलती है। जबकि अमृतसर आ गया नामक कहानी को भीष्म साहनी महोदय ने लिखा है और यह कहानी भारत और पाकिस्तान के विभाजन पर आधारित है। भारत और पाकिस्तान के विभाजन के समय भारतीय जनता व पाकिस्तान जनता, पाकिस्तानी जनता या उस समय की केवल भारतीय जनता, चूँकि पाकिस्तान तो अलग से बना नहीं था, भारत का हिस्सा है, उस समय की जनता किस प्रकार से सांप्रदायिक आग में जल रही थी, उसका सचित्र वर्णन करने की कोशिश पूरी तरह से भीष्म साहनी जी ने किया है। चलिए प्रश्न नंबर दो की तरफ़ चलते हैं। मन की चंचलता कहानी के लेखक कौन है? मन की चंचलता कहानी के लेखक कौन है? Option A Madhav Prasad Mishra, option B Prayag Narayan Shukla, option C Sushil Kumar Singh और ऑप्शन डी मैत्रेयी पुष्पा। तो ज़ाहिर सी बात है कि आप लोग बिल्कुल सही उत्तर दे रहे होंगे और देते रहे जल्दी जल्दी। ऑप्शन ए माधव प्रसाद मिश्र, बिल्कुल सही उत्तर। माधव प्रसाद मिश्र अपने जीवन में बहुत सारी कहानियों को लिखा था, लेकिन इनका केवल एक ही कहानी संग्रह प्रकाशित हो पाया था, जिसका नाम था विश्वास का फल। जी हाँ, विश्वास का फल नामक कहानी संग्रह इन्होंने प्रकाशित किया था, जिसमें कि मन की चंचलता नामक कहानी इनकी संकलित है। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर तीन। कहानी नामक पत्रिका या कहानी पत्रिका का संपादन कब हुआ? यह समय पूछ रहा है। कहानी पत्रिका, प्रश्न नंबर तीन, कहानी पत्रिका का संपादन कब हुआ? ऑप्शन ए उन्नीस सौ सैंतीस, ऑप्शन बी उन्नीस सौ अड़तीस, ऑप्शन सी उन्नीस सौ चौवालीस या ऑप्शन डी उन्नीस सौ सैंतालीस। बिल्कुल सही उत्तर आपका जा रहा है सन उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में इस कहानी नामक पत्रिका को भैरव प्रसाद गुप्त ने प्रकाशित किया था। आगे चलकर इसी का नाम नई कहानियाँ रख दिया गया और आगे चलकर के इसी का नाम बदल करके उपन्यास नामक पत्रिका भी रखा गया था। यानी कहानी से यह नई कहानी इसका नाम रखा गया आगे चल करके, फिर यही नई कहानी बदलकर उपन्यास नामक पत्रिका के रूप में सामने आई। चलिए सन उन्नीस सौ अड़तीस में यह प्रकाशित हुई थी और ऑप्शन बी इसका बिल्कुल ठीक उत्तर है। चलिए प्रश्न नंबर चार पे चलते हैं। कानों में कंगना कैसी कहानी है? ध्यान दीजिएगा, कानों में कंगना कैसी कहानी है? प्रश्न चार का ऑप्शन ए भावपूर्ण, भावपूर्ण, ऑप्शन बी सामाजिकता से भरी, ऑप्शन सी समस्यात्मक कहानी या ऑप्शन डी चरित्र प्रधान कहानी। ज़ाहिर सी बात है आप सबके उत्तर बिल्कुल आने चाहिए। ए भावपूर्ण है क्योंकि इसमें यह कहानी सन उन्नीस सौ इकतीस में प्रकाशित हुई थी, इंदु पत्रिका में यह कहानी प्रकाशित हुई थी। अब इसमें नारेंद्र, किरण और योगेश्वर के तीन प्रधान चरित्रों को लेकर लिखी गई यह एक श्रेष्ठ कहानी है। मित्रों चलिए अब आप इसको समझ रहे होंगे और ये आपको लाभ भी दे रहा होगा। निश्चित तौर पर आप कमेंट्स बॉक्स में अगर बिल्कुल गदगद हो रहे हो, आपको कुछ मिल रहा हो, आपको अच्छा लग रहा हो तो जरूर लिखें। चलिए प्रश्न नंबर पांच पे चलते हैं। अशरीरी प्रेम की कहानी है, अशरीरी प्रेम की कहानी है। ऑप्शन ए कानों में कंगना, ऑप्शन बी उसने कहा था, ऑप्शन सी सुखमय जीवन और ऑप्शन डी चंद्रकला। तो ज़ाहिर सी बात है ऑप्शन बी उसने कहा था एकदम सही उत्तर होगा, क्योंकि सन 1915 ईस्वी में चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने सरस्वती पत्रिका से इस कहानी को जैसे ही प्रकाशित किया, वास्तव में द्वितीय प्रथम विश्व युद्ध पर आधारित ये श्रेष्ठ रचना तो है ही है, लेकिन अशरीरी प्रेम की, त्याग की, समर्पण की, इसीलिए इसको माइलस्टोन भी कहा जाता है। तो ऐसी कहानी है जो किसी भी प्रेम के उच्च जो तथ्य होते हैं उसको प्रस्तुत करती है। चलिए और अगर देखें चंद्रधर शर्मा गुलेरी के विषय में, तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने अपने जीवन में महज तीन ही कहानियों को लिखकर कहानी, कहानियों में अपने आप को अमर कर गए और अमिट छाप छोड़ गए। क्यों? क्योंकि इन्होंने सुखमय जीवन, बुद्धू का कांटा जैसे श्रेष्ठ, और उसने कहा था जैसी श्रेष्ठ तीन कहानियों को लिखकर ही कहानियों में सर्वश्रेष्ठ कहानीकार बन बैठे। चलिए प्रश्न नंबर छह की तरफ चलते हैं और आप लोगों ने ऑप्शन प्रश्न नंबर का बी उसने कहा था का उत्तर सही लगाया है और आपके कमेंट्स भी आने चाहिए। प्रश्न नंबर छह पे चलते हैं। प्रेमचंद को कबीर के बाद हिंदी का सबसे बड़ा व्यंग्यकार किसने माना? ध्यान दीजिएगा, प्रेमचंद को कबीर के बाद हिंदी का सबसे बड़ा व्यंग्यकार किसने माना? जी हां, बिल्कुल सही कह रहे हैं। Option A Vijay Dev Narayan Shahi, option B Harishankar Parsai, option C Ramesh Chand Shah और option D Shivdan Singh Chauhan. Option A Vijay Dev Narayan Shahi. Vijay Dev Narayan Shahi एक ऐसा व्यक्तित्व जो नई कविता में कैक्टसवाद की बात करता है, माफ कीजिएगा कैक्टसवाद की नहीं, अगर अब देखा जाए तो मध्यवर्गीय जीवन की बात करता है और इसके साथ साथ मछली घर, साथी और संवाद तुमसे जैसे महत्वपूर्ण काव्य संग्रहों को लिख करके बिल्कुल आप देखेंगे कि अद्भुत काव्य संग्रह। अगर ये देखा जाए तो टीजीटी पीजीटी 2016 में भी, 2016 तो अगर छोड़ दे 2013 में एक प्रश्न था कि साखी किसका काव्य संग्रह, तो इसको भी ध्यान में रखते हुए चलें। तो ये ऑप्शन है बिल्कुल देवनारायण शाही जी ने ही ऐसा कहा था प्रेमचंद के विषय में। चलिए प्रश्न नंबर सात की तरफ चलते हैं। एक टोकरी भर मिट्टी कहानी किस पत्रिका में प्रकाशित हुई? तो ऑप्शन ए भारत मित्र में, ऑप्शन बी छत्तीसगढ़ मित्र में, ऑप्शन सी विशाल भारत में या ऑप्शन डी बनारस अखबार में। तो जाहिर सी बात है बी ऑप्शन सही होगा। जी हाँ, बी ऑप्शन सही है, छत्तीसगढ़ मित्र में प्रकाशित हुई थी और यह कहानी सन उन्नीस सौ में ही लिखी गई थी और इसको लिखने वाला कोई और नहीं बल्कि माधव राय सप्रे महोदय थे। इन्होंने अपनी इस कहानी के माध्यम से भावपूर्ण तरीके से एक विधवा की कथा को उकेरा है, जिसमें एक महाजन जो कि विधवा को जबरदस्त, विधवा की जबरदस्ती कुटिया को हड़प लेता है, परंतु अंत में वहां की मिट्टी को ले जाने के लिए उस, उस विधवा की जो पौत्री होती है, वो नातिन होती है, पौत्री समझिए, वो बार बार आग्रह करती है, तो वो किस तरह से मार्मिक कहानी को इन्होंने बहुत ही बेहतरीन ढंग से प्रस्तुत किया है। चलिए बढ़ते हैं प्रश्न नंबर अगर आगे बढ़े आठ पे, उसकी मां कहानी के आधार पर पांडे बेचन शर्मा उग्र को किसने हिंदी का प्रथम राजनीतिक कहानीकार माना है?
उसकी मां को आधार पर पांडे बेचन शर्मा को किसने हिंदी का प्रथम राजनीतिक कहानीकार माना है? Option A Ramvilas Sharma, option B Nanddulare Vajpayee, option C Gopal Rai या ऑप्शन डी रामस्वरूप चतुर्वेदी। मित्रों जी हाँ, बिल्कुल एकदम सही उत्तर आपके आ रहे हैं। ऑप्शन बी सही है, जिसका नाम है नंद दुलारे वाजपेयी। बिल्कुल सही, नंद दुलारे वाजपेयी ने पांडे बेचन शर्मा उग्र को हिंदी का प्रथम राजनीतिक कहानीकार माना है। उसका कारण भी है क्योंकि यह व्यक्ति 1900 के आसपास कई कहानियों को लिखने का कार्य किया। इन्होंने कई कहानी संग्रह इनका भी प्रकाशित हुआ। इनके एक महत्व, इनकी तीन महत्वपूर्ण कहानियां हैं जो अब, अब तक पूछी जा चुकी हैं। एक कहानी है जो भ्रम है, भ्रम, भ्रम नामक कहानी, दूसरी देशद्रोही कहानी और तीसरी इनकी कहानी है साधु और असाधु। तो साधु और असाधु इनकी तीसरी महत्वपूर्ण कहानी है और चौथी आपके सामने है उसकी मां। तो इन महत्वपूर्ण कहानियों को अपने जहन में जरूर बनाए रखिएगा। चलिए ऑप्शन बी नंददुलारे वाजपेयी ने उनको कहा था। आइए प्रश्न नंबर नौ पे चलते हैं। प्रेमचंद की कहानियों का क्रम क्या है? बिल्कुल हाँ, बिल्कुल सही पूछ रहा है कि प्रेमचंद की कहानियों का क्रम क्या है। नंबर एक, ऑप्शन ए नशा, ईदगाह, दो बैलों की कथा, ठाकुर का कुआं। ऑप्शन बी ठाकुर का कुआं, ईदगाह, नशा, दो बैलों की कथा। ऑप्शन सी दो बैलों की कथा, ईदगाह, नशा, ठाकुर का कुआं। और ऑप्शन डी दो बैलों की कथा, ठाकुर का कुआं, ईदगाह व नशा। बिल्कुल सही उत्तर क्या होगा, जल्दी से आप कमेंट में लिखिएगा। जी हाँ, बिल्कुल सही उत्तर है नौ का डी, दो बैलों की कथा, ठाकुर का कुआं, ईदगाह और नशा। चलिए प्रश्न नंबर दस की तरफ चलते हैं। रामचंद्र शुक्ल की कहानी ग्यारह वर्ष का समय को हिंदी की प्रथम कहानी किसने माना? बिल्कुल सही आप सुन रहे हैं, जबकि हिंदी की प्रथम कहानी कौन है? सरस्वती में प्रकाशित होने वाली इंदुमती 1900 में प्रकाशित हुई थी। तो ऑप्शन पहले यहां दसवां का ऑप्शन देखें। Option A Lakshmi Narayan Mishra, option B Lakshmi Narayan Lal, option C Devi Prasad Verma, option D Girija Dutt Vajpayee. तो ऑप्शन बी लक्ष्मी नारायण लाल महोदय ने रामचंद्र शुक्ल की कहानी ग्यारह वर्ष के समय को हिंदी की प्रथम कहानी स्वीकार किया था। तो ये ऑप्शन भी आपका सही है। बढ़ते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह की तरफ। छोटा जादूगर कहानी प्रसाद के किस कहानी संग्रह में संकलित है? छोटा जादूगर कहानी प्रसाद के कह, किस कहानी संग्रह में संकलित है? तो option A Akashdeep, option B Aandhi, option C Indrajaal और ऑप्शन डी प्रतिध्वनि। तो आप जहां तक जानते हैं कि इंद्रजाल में छोटा जादूगर नामक कहानी संग्रह संकलित है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। अगर आंधी की बात करें तो आंधी भी इनका एक काव्य संग्रह है। तो एक काव्य संग्रह सभी के सभी आपके ही हैं, मतलब जयशंकर प्रसाद के ही हैं। चलिए प्रश्न नंबर बारह पे चलते हैं। परतंत्र भारत के निवासियों में देशभक्ति को जगाना किस कहानी का उद्देश्य है? परतंत्र भारत देश के निवासियों में देशभक्ति को जगाना किस कहानी का उद्देश्य है? ऑप्शन ए, दुनिया का अनमोल रतन, या ऑप्शन बी, चंद्रदेव से मेरी बातें, या अमृतसर आ गया, या ऑप्शन डी, आकाशदीप। तो ज़ाहिर सी बात है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप लोग। चंद्रदेव, अगर ऑप्शन ए दुनिया का अनमोल रतन सही आंसर होगा, जबकि चंद्रदेव से मेरी बातें बंग महिला ने 1904 ईस्वी में लिखा था। अब बढ़ते हैं प्रश्न नंबर तेरह की तरफ़। दुलाई वाली कहानी में दुलाई वाली कौन है? क्या ऑप्शन ए बंसीधर, या option B Sita, option C Parvati, या ऑप्शन डी नवल किशोर? तो ज़ाहिर सी बात है प्रश्न नंबर तेरह का डी नवल किशोर, बिल्कुल सही उत्तर। प्रश्न नंबर चौदह पे चलते हैं। कौमुदी किसकी कहानी है? अगर कौमुदी की बात करें किसकी कहानी है, तो option A Premchand, option B Amrit Rai, option C Ramkumar Verma, option D Shiv Rani Devi. तो ये ऑप्शन डी बिल्कुल सही उत्तर आ रहा है आप सबका। ऑप्शन डी शिवरानी देवी ने कौमुदी नामक काव्य संग्रह को लिखा था, जो कि सन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। इन्होंने कई कहानी लिखी थी, उन समस्त कहानियों का जो संग्रह था वो कौमुदी नामक कहानी संग्रह में संकलित था। चलिए प्रश्न नंबर पंद्रह की तरफ़ बढ़ते हैं। चंद्रदेव से मेरी बातें कहानी को हिंदी की पहली राजनीतिक कहानी किसने माना था? ऑप्शन ए बंग महिला, option B Ramchandra Shukla, option C Bhavdev Pandey, या ऑप्शन डी देवी प्रसाद वर्मा। तो बिल्कुल सही उत्तर आपका आ रहा है ऑप्शन सी भवदेव पांडे। इन्होंने अंधेरी नगरी और इन्होंने गोदान जैसे श्रेष्ठ रचनाओं की समीक्षा अभी जल्द ही प्रस्तुत की है। वर्तमान में इनका जो लेखन है वह अत्यंत महत्वपूर्ण है और इनकी लेखनी इस समय खूब धड़ल्ले से आगे बढ़ रही है। तो भवदेव पांडे एक नए समीक्षक, आलोचक उभर के सामने आ रहे हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि नामवर सिंह जी ने अपनी आलोचनाओं के माध्यम से हिंदी जगत को न केवल तीव्रतम प्रकाशित किया था, बल्कि इस समय उन्हीं के पद चिन्हों और उन्हीं की आलोचनाओं को आगे बढ़ाने का कार्य भवदेव पांडे ने भी किया है। चलिए प्रश्न नंबर सोलह की तरफ़ बढ़ते हैं। कालक्रम की दृष्टि से सही है ऑप्शन ए सतमी के बच्चे, दो बांके, सुदर्शन सुमन और बोलगा से गंगा। ऑप्शन बी सुदर्शन सुमन, सतमी के बच्चे, दो बाकें, बोलगा से गंगा। या ऑप्शन सी बोलगा से गंगा, सतमी के बच्चे, दो बांके, सुदर्शन सुमन। या ऑप्शन डी दो बांके, सुदर्शन सुमन, बोलगा से गंगा, सतमी के बच्चे। तो जी हाँ, ऑप्शन बी सुदर्शन सुमन, सतमी के बच्चे, दो बांके, बोलगा से गंगा, यह बिल्कुल ऑप्शन सही है। तो <coughs> माफ करें, सोलह का बी बिल्कुल सही उत्तर है।
प्रश्न नंबर सत्रह, इलाचंद जोशी की पहली कहानी है। बिल्कुल सही सुन रहे हैं, इलाचंद जोशी की पहली कहानी है Dhooprekha, option A, option B Ghrinamayee, option C Sajanwa या ऑप्शन डी दिवाली और होली। बिल्कुल सही, 1914 ईस्वी में इन्होंने जयशंकर प्रसाद की हिंदी गल्पमाला में यह सजनवा नामक जो रचना है इसको सबसे पहले प्रकाशित करवाया था। 1914 में सजनवा नामक कहानी संग्रह को इन्होंने जयशंकर प्रसाद की हिंदी गल्पमाला में प्रकाशित करने का कार्य किया था। तो ऑप्शन सी सजनवा बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए प्रश्न नंबर 18 पर चलते हैं। हिंदी कहानी का विकास किस पत्रिका में हुआ? Option A Saraswati, option B Hans, option C Vishal Bharat और ऑप्शन डी अभ्युदय पत्रिका। जी हाँ, ऑप्शन ए सरस्वती पत्रिका। यह एक ऐसी पत्रिका है जो कि सन उन्नीस सौ ईस्वी से प्रकाशित होना केवल शुरू ही नहीं किया, बल्कि न केवल हिंदी कहानी को बल्कि नाटक, उपन्यास और कह सकते हैं हिंदी को समृद्ध बनाने में सबसे बड़ा योगदान यद्यप किसी का रहा तो सरस्वती और महावीर प्रसाद द्विवेदी का उसमें अग्रणीय भूमिका रही है। मित्रों, हंस की बात करें तो हंस सबसे पहले प्रकाशित करने का कार्य प्रेमचंद यद्यप ने किया था। तो सन अठारह सन उन्नीस सौ छियासी ईस्वी से राजेंद्र प्रसाद यादव ने इस पत्रिका को दिल्ली से प्रकाशित करने का कार्य किया और अनवरत उन्होंने अपने जीवन के अंत समय तक हंस को प्रकाशित करने का कार्य किया। अगर हम बात विशाल भारत की करें तो सन 1928 में कोलकाता से प्रकाशित होने वाला यह पत्र, अगर इसकी संस्थापक की बात कर लें तो रामानंद चट्टोपाध्याय ने इसकी संस्थापना की थी, इसकी स्थापना की थी। जबकि प्रथम संपादक की बात करें तो प्रथम संपादक हमें बनारसी दास चतुर्वेदी दिखाई देते हैं, जिन्होंने सन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी तक, उन्नीस सौ अड़तीस, उन्नीस सौ अट्ठाईस से उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी तक विशाल भारत नामक पत्रिका का संपादक का कार्य किया था। तो कोलकाता विशाल भारत का जो प्रथम संपादक था वो बनारसी दास चतुर्वेदी जी थे, लेकिन अगर संस्थापक कभी पूछ ले तो रामानंद चट्टोपाध्याय थे, जिन्होंने इसकी स्थापना सन 1928 में कलकत्ता में किया था। अगर कभी पूछ ले बनारसी दास ने कब तक इसका संपादन किया था तो सन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी तक किया था। चौथी इसमें पत्रिका दी हुई है अभ्युदय। अभ्युदय नामक पत्रिका ये प्रयागराज या इलाहाबाद से प्रकाशित होने वाली एक पत्रिका थी जिसको मदन मोहन मालवीय जी ने प्रकाशित करने का कार्य किया था सन उन्नीस सौ सात ईस्वी से। यह एक ऐसा पत्र था जिसके बारे में कहा जाता था कि मालवीय जी इसमें लिखा करते थे कि यद्यप अभ्युदय नामक पत्रिका आपने पढ़ ली है उसे फेंकने की कोई आवश्यकता नहीं है, बल्कि इस अभ्युदय को किसी किसान के हाथ में पकड़ा दीजिएगा। यह बात महा मदन मोहन मालवीय जी ने हर पत्र में लिखा करते थे। चलिए, तो आप लोगों ने 18 का ए ऑप्शन लगा लिया होगा। चलिए प्रश्न नंबर 19 पे चलते हैं। कहानी सदैव जीवन का अंग रही है, यह कथन किसका है? Option A Jaishankar Prasad, option B Yashpal, option C Rangeya Raghav या ऑप्शन डी प्रेमचंद। तो जी हां, बिल्कुल सही उत्तर ऑप्शन डी प्रेमचंद सही उत्तर होगा। चलिए प्रश्न नंबर 20 की तरफ बढ़ते हैं। इंदुमती कहानी कब प्रकाशित हुई? जी हां, बिल्कुल सही, इंदुमती कहानी कब प्रकाशित हुई? ऑप्शन ए उन्नीसवीं उन्नीस सौ, ऑप्शन बी उन्नीस सौ तीन, ऑप्शन सी उन्नीस सौ एक या ऑप्शन डी उन्नीस सौ दस। जी हां, बिल्कुल सही उत्तर है ए उन्नीस सौ ईस्वी।
प्रश्न नंबर 21 की तरफ़ बढ़ते हैं। बच्चन सिंह हिंदी की पहली कहानी किसे माना है? बच्चन सिंह हिंदी की पहली कहानी किसे माना है? बच्चन सिंह जी ने किसको माना है? तो option A Pranayini Parinay, option B plague की चुड़ैल, ऑप्शन सी मन की चंचलता, या ऑप्शन डी मनोहर कहानी। जी हाँ, ऑप्शन ए प्रणयिनी परिणय को इन्होंने हिंदी की पहली कहानी स्वीकार किया है, जबकि हिंदी की पहली कहानी इंदुमती को स्वीकार किया जाता है, जो कि 1900 ईस्वी में प्रकाशित हुई थी। चलिए अब इसका आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 22 पे, सबसे उत्तम कहानी वह होती है जिसका आधार किसी मनोवैज्ञानिक हो, जिसका आधार कोई मनोवैज्ञानिक हो। यह कथन किसका है? Option A Jainendra, option B Premchand, option C Nirala, या ऑप्शन डी इलाचंद जोशी। जी हां, बिल्कुल उत्तर सही होना चाहिए आप सबके। प्रश्न नंबर 22 का ऑप्शन बी प्रेमचंद होगा। प्रश्न नंबर 23 की तरफ बढ़ते हैं। विश्वम्भरनाथ शर्मा कौशिक की पहली कहानी कौन सी है या पहली कहानी है? सॉरी, कौन सी कहानी नहीं है? विश्वम्भरनाथ शर्मा कौशिक की कहानी नहीं है। Option A Rakshabandhan, option B Tai, option C Mai, या ऑप्शन डी दुर्गा का मंदिर। जी हां, बिल्कुल सही उत्तर आप सुन रहे हैं, दुर्गा का मंदिर नामक कहानी विश्वम्भरनाथ कौशिक की नहीं है। या आगे बढ़े प्रश्न नंबर 24 की तरफ। एक असरफी की आत्मकथा किसकी कहानी है? Option A Surya Narayan Dikshit, option B Vrindavan Lal Verma, option C Venkatesh Narayan, option D इनमें से कोई नहीं। तो जी हां, ऑप्शन सी वेंकटेश नारायण आपका सही उत्तर होगा। तो बढ़िए, आइए प्रश्न नंबर 25 पे चलते हैं। किस कहानी को हिंदी का माइलस्टोन कहा जाता है? अभी जस्ट हमने इसकी चर्चा की थी। ऑप्शन ए उसने कहा था, option B Rakshabandhan, option C पंच पंच, पंच, पंच परमेश्वर, या ऑप्शन डी तीसरी कसम। तो जी हां, बिल्कुल सही उत्तर होना चाहिए ए उसने कहा था। प्रश्न नंबर 26 की तरफ बढ़ते हैं। उग्र का कहानी संग्रह चिंगारियां कितनी कहानियों का संग्रह है? ऑप्शन ए आठ कहानी, ऑप्शन बी दस कहानी, ऑप्शन सी बारह कहानी, ऑप्शन डी सोलह कहानी। जी हां, ऑप्शन सी बारह कहानियों का संग्रह है। प्रश्न नंबर सत्ताईस की तरफ चलते हैं। सुखमय जीवन कहानी किस पत्रिका में प्रकाशित हुई? तो आपने देखा कि जब हम अभी बात किए थे चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी की, तो उसमें बताया कि सन उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में सरस्वती में प्रकाशित हुई थी उनकी कहानी, उसने कहा था। अब यहां सवाल टेढ़ा हो गया। सुखमय जीवन कहानी किस पत्रिका में प्रकाशित हुआ या हुई? ऑप्शन ए विशाल भारत में, ऑप्शन बी भारत मित्र में, ऑप्शन सी सरस्वती में, या डी मित्र विलास में। जी हां, बिल्कुल सही उत्तर है भारत मित्र नामक कहानी भार, भारत मित्र नामक पत्रिका में यह कहानी प्रकाशित हुई थी। सन प्रश्न नंबर 28 की तरफ़ बढ़ते हैं। तावान कहानी किसकी है? तो तावान कहानी option A Premchand, option B Vishwambhar Sharma, option C Jaishankar Prasad या ऑप्शन डी भगवती प्रसाद वाजपेयी। जी हाँ, ऑप्शन ए प्रेमचंद आपका सही उत्तर, बिल्कुल सही उत्तर होगा। चलिए प्रश्न नंबर उनतीस की तरफ़। किस कहानी में आधुनिक विश्व में होने वाले युद्ध के कारणों की खोज की गई और नारी का चित्रण क्रांति के अग्रदूत के रूप में किया गया? किस कहानी में आधुनिक विश्व में होने वाले युद्ध के कारणों की खोज की गई और नारी का चित्रण क्रांति के अग्रदूत के रूप में किया गया? ऑप्शन ए सिक्का बदल गया, ऑप्शन बी कानों में कंगना, ऑप्शन सी बिखरे मोती या ऑप्शन डी बी पथगा। बिल्कुल सही उत्तर होगा आपका बी पथगा नामक कहानी में ऐसा चित्रण किया गया है जिसमें नारी के क्रांति का अग्रदूत दिखाया गया है। आइए प्रश्न नंबर तीस पे चलते हैं। प्रथम विश्व युद्ध की पृष्ठ पर लिखी गई कहानी हमने बताया था अभी पिछले ही प्रश्नों पर जब यह प्रश्न था। जी हाँ, ऑप्शन ए एक टोकरी भर मिट्टी, ऑप्शन बी कानों में कंगना, ऑप्शन सी उसने कहा था या ऑप्शन डी इंदुमती। तो ऑप्शन सी उसने कहा था बिल्कुल सही उत्तर होगा। मित्रों, आप यूट्यूब चैनल के साथ साथ मेरे मोबाइल ऐप को डाउनलोड कीजिए, ATULYA ACADEMY BY DR. SUNIL BIJHLA। वहाँ पर न केवल हर संडे को, हर रविवार को सौ प्रश्नों का एक टेस्ट होगा, लगातार दस या पंद्रह टेस्ट टॉप करने वाले स्टूडेंट को बताया मैंने हिंदुस्तान पत्रिका में फोटो के साथ एक व्यवस्थित रूप देने को मैंने बोला। इसके साथ साथ नेट की तैयारी करने के लिए लगातार पेड क्लास हमारी ये प्रारंभ होने वाली है जो कि लगभग एक जून से स्टार्ट हो जाएगी। तो एक जून से आप क्लास ले सकते हैं, एडमिशन करा सकते हैं और जो कुछ भी जानकारी आपको लेना हो आपके इसी नंबर पर, इसी आप देखेंगे वीडियो में एक नंबर फ्लैश हो रहा होगा, ये नंबर आगे या पीछे लगा होगा, उसी पर आप कॉल करके बिल्कुल सब कुछ पता कर सकते हैं। बस आज इतना ही। आप सबका दिन शुभ हो, रात्रि मंगलमय हो। कैसा लगा आप सबको ये वीडियो और किस प्रकार की और सेवा चाहिए जरूर लिखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए।